हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sabhya studies. गाइस आइए आज हम करते हैं Present Perfect Continuous Tense. ठीक है गाइस, हमने अपनी पिछली वीडियोस में अपने present, indefinite, continuous and perfect tense अपने कंप्लीट कर लिए थे। अगर आपने मेरी वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। आज आइए आज हम करते हैं present perfect continuous tense. So guys, O tense की तरह इसकी भी एक आइडेंटिटी है। इसकी आइडेंटिटी क्या है? से रहा है, से रही है एंड से रहा है। ठीक है गाइस, ये इसकी आइडेंटिटी है। तो गाइस इसमें हम देखेंगे जैसे कोई भी आप सेंटेंस है, जैसे बच्चा चार घंटे से रो रहा है, चार घंटे से रो रहा है, ठीक है, या फिर ऐसे कोई बोल देता है मैं कल से दिल्ली से चल रहा हूँ चल रहा हूँ, ठीक है, कल से दिल्ली से चला हुआ है वो, ठीक है, ऐसे मतलब कुछ भी आप बोलते हो जो कि अभी काम पूरा नहीं हुआ लेकिन चल रहा है, ठीक है, काम कंप्लीट नहीं हुआ है लेकिन चल रहा है अभी भी, ठीक है, तो कंटिन्यू है, तो इसलिए इसका नाम दिया है परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। गाइस इसमें रूल्स भी परफेक्ट के फॉलो होंगे और थोड़े से कंटिन्यूस के। देखिए कैसे, रूल नंबर फर्स्ट पे आइए गाइस, he she it और सिंगुलर नाउन के साथ आपको पता है सब्जेक्ट प्लस हैज बीन, ठीक है, हैज किसके साथ लगेगा? He she it and singular noun के साथ। और वर्ब की first form I N G I क्यों आई गाइस? क्योंकि कंटिन्यूस टेंस था, कंटिन्यूस टेंस में यूज होती है ना ये, ठीक है। और बस आपको हैज लगाना है, हैज तो आपको पता है परफेक्ट में लगता ही लगता है, तो बीन लगा दिया आपने, बस इसमें एक चेंज हुआ, ठीक है गाइस। अब देखते हैं rule number second. Rule number second में गाइस देखिए, आई we you और दे और प्लूरल नाउन के साथ सब्जेक्ट प्लस have been. इसमें हैव तो परफेक्ट में आता ही आता है आई के साथ, ठीक है, we you और दे सब्जेक्ट हो जहाँ पे, तो उसके साथ हैव लगेगा, वर्ब की first form I N G object, been लग गया यहाँ पे भी। बस आपको ध्यान रखना है ही she it और सिंगुलर नाउन के साथ has, I we you they plural noun के साथ हैव, ठीक है। एग्जाम्पल देखिए गाइस, मैं सुबह से रो रही है, she has been crying since morning. इसमें आप कहोगे कि सिंस क्यों आया, आपने बहुत से सेंटेंस में देखा होगा सिंस या फिर फॉर लगा होता है। देखिए गाइस सिंस में देखिए आप, where time is not certain या डिफाइंड। देखिए गाइस जैसे आपको कहीं पर बोला जाता है कि वह सुबह से नहा रही है, ठीक है, से रही है तो ये तो पता है आपको परफेक्ट कंटिन्यूस बन गया, सुबह से नहा रही है, ये तो नहीं पता नौ बजे से नहा रही है, दस बजे से नहा रही है, तो वहाँ यूज होता है सिंस। जहाँ पे टाइम का ना पता हो, एग्जैक्ट टाइम का जहाँ ना पता हो वहाँ लगता है सिंस, ठीक है, जहाँ टाइम निश्चित हो, बजे हमें पता हो जी, जैसे वो सुबह नौ बजे से घर से गया हुआ है, नौ बजे से घर से चला चल रहा है, या फिर नौ बजे से बच्चा खाना खा रहा है या फिर खेल रहा है, ठीक है, तो फिर वो जहाँ पे डिफाइन हो गया तो वहाँ पे फोर, जहाँ पे टाइम का पता नहीं है तो वहाँ पे सिंस, ठीक है। ऐसे आपने सुना होगा सिंस मॉर्निंग, इवनिंग, ठीक है, for last twenty two hours, ठीक है, ये बहुत सारे सेंटेंसेस में देखने को मिलते हैं गाइस। आइए अब हम करते हैं नेगेटिव सेंटेंस। नेगेटिव देखिए आप, बस सेम आपने रूल लिखना है। बहुत से बच्चे ऐसे करते हैं हैज बीन have been के बाद नोट लगाते हैं यहाँ पर, जो कि गलत है, ठीक है, ऐसा आपको नहीं करना, आपको यूज करनी है राइट ट्रिक। इस यूज में आप क्या देखोगे, सब्जेक्ट तो लगेगा लगेगा पहले हैज या have subject के बाद, फिर लगेगा नोट, फिर उसके बाद बीन, बीन नोट के बाद आएगा। ये गाइस याद रखना आप, इसलिए मैंने स्पेशल ऊपर लिख के दिखाया, ये इस तरह का टेंस में आपने ये गलती नहीं करनी।
हैज़ या हैव के बाद नॉट फिर बीन, ठीक है। He has not been working, वह काम नहीं कर रहा है, ठीक है, दो घंटे से या पिछले कुछ दिनों से, कुछ भी लगाओ ऑब्जेक्ट आप, एज your wish. Interrogative में गाइस देखिए, इसमें आपको पता ही है हेल्पिंग वर्ब पहले आ जाती है हमेशा से, यही रूल है इसका रहा है। हैज़ या हैव पहले आ गया, ठीक है, ये इसकी हेल्पिंग वर्ब है ना, ठीक है। इसमें भी बीन साथ में नहीं है, बीन इसमें टुकड़ों में हो जाएगा, subject plus been plus verb की फर्स्ट फॉर्म I N G, ठीक है। ऑब्जेक्ट लगाना मैं भूल गई गाइस, ठीक है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट लगा सकते हो आप, ठीक है। एग्जाम्पल देखिए, वह कार सुबह से चला रहा है, he has been driving the car since morning. Since आया, क्यों आया? क्योंकि वो सुबह से चला रहा है, मॉर्निंग है ना। देखिए गाइस अब आपको समझ आ गई होगी, ठीक है। हैज के साथ बीन, ड्राइविंग, ये सिंपल एफर्मेटिव सेंटेंस था, बिल्कुल सिंपल, क्वेश्चन नहीं पूछा, नहीं नहीं कहा, तो ये सिंपल था इसलिए हैज बीन इकट्ठा आया, ठीक है। सेकंड देखिए गाइस, देखिए वह सुबह से खाना नहीं खा रही, यहाँ नहीं का यूज हुआ तो ये नेगेटिव सेंटेंस है, ठीक है। मैंने आपको बताया हैज के साथ नोट लगाना है, फिर बीन यूज करना है आपने। She has not been eating food since morning, ठीक है। क्या मैं दो घंटे से सो रही हूँ, ठीक है, तो क्या आ गया यहाँ क्वेश्चन पूछा गया ना गाइस, ठीक है। मैं के साथ क्या लगता है, have, have I been, have पहले आया, बीन बाद में, बीच में सब्जेक्ट आया। Sleeping for two hours, four आ गया ना यहाँ पे, फोर क्यों आया? क्योंकि दो घंटे से, हमें पता है वो कब से सो रही है, दो घंटे से, तो फोर आएगा, ठीक है। और अब आओ इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस। देखिए गाइस इसमें क्या रूल है, सेम इंटेरोगेटिव और नेगेटिव का मिक्स आएगा। हैज या हैव आपने लगा दिया पहले, सब्जेक्ट भी पहले, सॉरी इसके बाद, ठीक है। फिर आएगा नोट, सब्जेक्ट के बाद नोट, फिर बीन, फिर सेम एज it is रहेगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म I N G, और फिर ऑब्जेक्ट, सॉरी गाइस ऑब्जेक्ट, ठीक है गाइस। देखिए क्या वह चार घंटे से पानी नहीं पी रहा, हैज क्यों लगाया, वह नहीं पी रहा तो बॉय है, बॉय के लिए ही लगा दिया। मेल कैंडिडेट्स के लिए क्या लगता है गाइस, ही, गर्ल्स के लिए she. Has he not been, has पहले आया क्योंकि ये इंटेरोगेटिव है, नॉट आया सब्जेक्ट के बाद, क्यों आया? क्योंकि ये इंटेरोगेटिव नेगेटिव का कॉम्बिनेशन है। Been drinking water four to four four over four hours, sorry guys, four क्यों आया? क्योंकि हमें टाइम का पता है, वो पिछले चार घंटों से पानी नहीं पी रही। आप ऐसे कुछ भी गाइस सेंटेंस बना सकते हैं, आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है गाइस। फिलअप बनाइए, उसमें ये रूल्स फॉलो कीजिए, तभी आपको अच्छे से आ पाएंगे, ठीक है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा गाइस, ठीक है। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys.